नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम उत्तर प्रदेश सरकार के एक ऐसे पोर्टल के बारे में जानेंगे जिसके जरिए आप घर बैठे ही जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र और आय के प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय-समय पर मिलती रहेंगी। और चाहें तो इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस बारे में जान पाएँ। तो दोस्तों, ये इस पोर्टल का नाम है ई साथी। इसका जो दोस्तों वेब एड्रेस है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप कॉपी कर सकते हैं। फिर दोस्तों चलते हैं यहाँ पर पंजीकृत उपभोग उपयोगकर्ता लॉगिन। तो यहाँ पर क्या है, जिसका ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन हो चुका है वही यहाँ पर लॉगिन कर सकता है। तो हम अभी तो रजिस्ट्रेशन हुआ नहीं है तो आप लोगों का, तो पहले हम चलेंगे, ये वाला आप लिंक देखिए, नवीन उपयोगकर्ता पंजीकरण। तो यहाँ पर जाकर क्लिक कर देते हैं दोस्तों, और क्लिक करने के बाद जो है एक नए पेज पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पर आप देखिए लॉगिन आईडी, लॉगिन आईडी यहाँ पर आपको अपनी खुद से जनरेट करनी है। तो यहाँ पर जो है आप कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं, मगर वो उपलब्ध होना चाहिए। जिस तरीके से ईमेल आईडी में यूनिकनेस होती है वैसी एक यूनिक होना चाहिए। चाहे तो आप अपने नंबर के जो इनिशियल हैं, जैसे मान लीजिए किसी का नाम सौरभ कुमार है तो एस ए और डेट ऑफ बर्थ मान लीजिए नाइनटीन नाइनटीन सेवन है, उस तरीके से आप यहाँ पर भर सकते हैं। और उसकी उपलब्धता चेक करिए कि वो कहीं ऑलरेडी एग्जिस्ट तो नहीं है। तो यहाँ पर आप डालेंगे, उसके बाद जो है आवेदक का नाम। दोस्तों इस पोर्टल के जरिए इंडिविजुअल अपना बनवा सकता है, किसी दूसरे का नहीं। इसलिए जिसका भी प्रमाण पत्र आपको बनवाना है उसी से ही लॉगिन करना है और उसके लिए अकाउंट क्रिएट करना है। समझ गए? मान लीजिए अगर आपके चार भाई हैं तो चारों को अलग-अलग क्रिएट करना पड़ेगा अकाउंट, और उसके बाद ही वो अपना इंडिविजुअल का सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। आवेदक का नाम और फिर जन्म तिथि और फिर आपका जो जेंडर है वो सेलेक्ट करेंगे। आवासीय पता में दोस्तों जिस पते पर आप रह रहे हैं, जो कि ऑलरेडी आपका स्थायी पता है, वही आप अपना इसमें आवासीय पता लिखिए। और साथ में दोस्तों पिन पिन कोड डालेंगे और फिर उसके बाद जो है आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, जिस भी डिस्ट्रिक्ट में आप रहते हैं और वहीं से आपका सर्टिफिकेट बनेगा। मान लीजिए आप आगरा में रहते हैं तो आगरा सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। मोबाइल नंबर बहुत ध्यान से भरिएगा दोस्तों, क्योंकि मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा। और फिर ईमेल आईडी भी बिल्कुल ध्यान से भरनी है। फिर सुरक्षा कोड यानी कि कैप्चा कोड है वो आप दर्ज करेंगे और सुरक्षित करेंगे। उसके बाद क्या होगा दोस्तों, आपके मोबाइल पर एक पासवर्ड आ जाएगा, ओटीपी आ जाएगा, उससे आप लॉगिन कर सकते हैं। तो अभी मैं क्या करता हूँ, मैंने जो बना रखा है उससे लॉगिन करके मैं आपको दिखाता हूँ और फिर दिखाएंगे कि आगे का प्रोसीजर क्या होता है। दोस्तों मैंने लॉगिन कर लिया है और इस समय हम इसके होम पेज पे आ गए हैं। यहाँ पर आप ऑप्शन देख सकते हैं कि क्या-क्या है। आवेदन भरें, आवेदन प्रिंट करें, सेवा शुल्क भुगतान, आवेदन की सूची, निस्तारित आवेदन, रसीद की प्राप्ति, सुझाव और लॉगिन विवरण देखें, लॉग आउट, ये सारी चीज़ें हैं इसके अंदर। और यहाँ से आप कितने प्रकार के आवेदन कर सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ। इसके साथ में दोस्तों कई अभ्यर्थी ये सोच रहे होंगे कि यदि हम इसे अप्लाई करते हैं तो क्या सर्टिफिकेट लेने के लिए हमें तहसील में जाना पड़ेगा। दोस्तों कहीं नहीं जाना पड़ेगा, आपको डिजिटली साइन होकर यहीं पर उसका मतलब एक तरीके से पीडीएफ बन के आ जाएगा, उसका आप प्रिंट आउट ले सकते हैं किसी भी दुकान पर जाकर, या फिर आपके घर पे ही प्रिंटर है तो घर पे ही प्रिंट ले सकते हैं, ठीक है। इसमें कहीं आपको किसी गवर्नमेंट अधिकारी से जाकर नहीं मिलना है, सिर्फ और सिर्फ अप्लाई कर दीजिए। और कई लोगों का इसमें बन के आ चुका है, इसीलिए मैं आपको पूरी तरीके से बता रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट वर्किंग है। मगर हाँ, ये अभी जो इसके बारे में बता रहा हूँ ये उत्तर प्रदेश के आए लोगों के लिए है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आवेदन भरे में क्लिक करिए। आवेदन भरे में जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आएंगे कि कौन-कौन सी सेवाएं ये ऑफ़र कर रहा है ये पोर्टल। तो इस पर दोस्तों हम क्लिक करते हैं। यहाँ पर आप देखिए आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, दिव्यांग जो हैंडीकैप्ड लोग हैं वो भी बनवा सकते हैं। साथ में दोस्तों जन्म का प्रमाण पत्र बनवाया जा सकता है, मृत्यु का प्रमाण पत्र बनवाया जा सकता है, असहाय व्यक्तियों के इलाज के लिए। और दोस्तों देख सकते हैं पूरी एक लिस्ट है, इसमें आप मान लीजिए दंपति पुरस्कार योजना, जो भी सरकार की तरफ से स्कीम चल रही हैं वो भी इस पोर्टल के जरिए आप प्राप्त कर सकते हैं। चरित्र प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं, हैसियत प्रमाण पत्र, यहाँ तक कि खतौनी के लिए भी आप डिजिटल हस्ताक्षर वाली वो भी ले सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो अभी मुझे लगता है कि ज़्यादातर लोगों को जो ज़रूरत पड़ती है आय प्रमाण पत्र, निवास और जाति, जो लोग सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, और दिव्यांग प्रमाण पत्र की भी आवश्यकता पड़ सकती है। तो ऐसे में दोस्तों आपको क्या करना है, ऐसे में हम जाएंगे निवास प्रमाण पत्र पे। पहले निवास वाला देखते हैं हम, ठीक है। निवास वाले पे गए और अभी आगे अगला पेज खुल के आएगा। अब देखिए दोस्तों ये निवास वाला आ गया यहाँ पर। अब इसमें क्या लिखा हुआ है कि निवास प्रमाण पत्र आवेदन के लिए क्लिक करें, तो भाई साहब क्लिक कर देते हैं हम। हाँ, अब देखिए निवास में क्या है, आप ग्रामीण हैं, नगरीय हैं, क्लिक कीजिए, अपना प्रार्थी का नाम लिखिए, पिता का, पति का या जो भी संरक्षक हैं उनका नाम, माता का नाम, जन्म तिथि, जन्म का स्थान, साथ में आपका पता जैसा दे रखा है, मकान नंबर, मोहल्ला, जनपद, तहसील और थाना, ग्राम, ये सब आपको भरना है। तो यहाँ पर आपको दोस्तों अपना पूरा एड्रेस भरना है, साथ में मोबाइल नंबर, निवास की अवधि, आप कब से रह रहे हैं या कितने सालों से रह रहे हैं, प्रमाण पत्र बनवाने की क्या आवश्यकता है, क्या आपने इससे पूर्व कोई निवास प्रमाण पत्र बनवाया है, यस या नो, आधार कार्ड नंबर आपको देना है। और दोस्तों यहाँ पर संलग्नक क्या-क्या डॉक्यूमेंट अटैच होंगे ये मैं आपको दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं दोस्तों फ़ोटो, आपको फ़ोटो अपना अपलोड करना है, स्वयं प्रमाणित घोषणा पत्र, साथ में दोस्तों वोटर आईडी की जो आपकी फ़ोटोकॉपी होगी वो भी करेंगे, करने पड़ेगी, राशन कार्ड या बिजली की छाया प्रति यहाँ पर आप अपलोड कर देंगे उस फाइल को।
उसमें ये फॉर्मेट दिखा देगा कि पीडीएफ में है या फिर इमेज फॉर्मेट में है, और फिर उसे आप दर्ज करा दें। जो भी आपने दोस्तों डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे उसके बाद क्या होगा, इसमें आप देख सकते हैं कि उसकी स्थिति क्या है। अब देखिए यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ निस्तारित आवेदन। इसमें दोस्तों आपको दिखाएगा कि जो भी आवेदन आपके पेंडिंग है, अभी मैं आपको सेलेक्ट करता हूँ, मान लीजिए कास्ट का है और सबमिट किया तो यहाँ पर दिखा देगा नो रिकॉर्ड फाउंड, यानी कि जो भी आपके इसमें भर दिए आपने उसका स्टेटस क्या है वो यहाँ से दिखाता रहेगा। उसके बाद दोस्तों हम चलते हैं, मैंने आपको निवास प्रमाण पत्र के बारे में बता दिया। अब इसके अलावा अब हम चलते हैं जाति वाले पे। जाति वाले में किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, जाति वाले में क्लिक करते हैं और अभी देखिए पेज खुलेगा ये, और ये फ्री ऑफ कॉस्ट है दोस्तों। हाँ, इसका शुल्क लगता है, बहुत ही नॉमिनल चार्ज, जो दस रुपये या पंद्रह रुपये जो भी है वही लगेगा इसके अंदर। अब देखिए दोस्तों, जाति प्रमाण पत्र के लिए इसमें हिंदी वाला या इंग्लिश वाला जैसा भी आप चाहें, मैं इंग्लिश वाले पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। इंग्लिश वाले में वही है कि आप सेवा का प्रकार क्या है, ग्रामीण है, नगरीय है, अपना आप वही नॉर्मल डिटेल है, यहाँ पर बिल्कुल सही डिटेल भरनी है आपको। इसके बाद दोस्तों आपको हाँ प्रमाण पत्र का प्रारूप कैसा होना चाहिए यहाँ पर आप देख सकते हैं सेंट्रल, यहाँ पर सेंटर वाला, जैसे कि आपको पता है दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब में जो है सेंटर वाला चलता है, तो इस पर आप क्लिक कर देंगे, अपनी जाति चुनेंगे, उसके अलावा उपजाति और फिर प्रमाण पत्र बनवाने का कारण वही गवर्नमेंट जॉब के लिए आप कह सकते हैं, और साथ में आधार कार्ड। इसके लिए आप ये देख रहे होंगे दोस्तों, आधार कार्ड एक तरीके से अगर आपके पास है तो बहुत जल्दी बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या है, डॉक्यूमेंट यहाँ पर सारे के सारे वही हैं, फोटो, स्वयं प्रमाणित घोषणा पत्र, मतलब आपको एक प्रमाण पत्र एक ऐसे बनेगा, कुछ नहीं, एक ए फोर साइज पेपर पे खुद ही लिख लीजिए कि मेरा नाम यह है, मेरे पिता का नाम यह है, मैं यहाँ का निवासी हूँ और मैं इस कास्ट को बिलोंग करता हूँ। तो आपने खुद से प्रमाणित कर दिया कि भाई मैं इस कास्ट को बिलोंग करता हूँ, ठीक है। उसके अलावा जो आपके मोहल्ले के पार्षद, वार्डन या ग्राम प्रधान होंगे, वो जाति प्रमाण पत्र वो भी बना के देते हैं कि ये भाई आदमी जो है इस जाति का है, और उसे उसका फ़ोटो लेकर आप उसे स्कैन कर सकते हैं और स्कैन करके यहाँ पर अपलोड हो जाएगा, ठीक है। तो ये डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता पड़ती है और यहाँ पर आप सेलेक्ट करके उसे अपलोड करते हुए चलेंगे, ठीक है दोस्तों। और यदि आपके पास ऑलरेडी पहले से बना हुआ है तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे अन्य, तो अन्य में क्लिक करके मान लीजिए आपका कास्ट का सर्टिफिकेट पुराना वाला बना हुआ है और आपको नए फॉर्मेट वाला बनवाना है, क्योंकि पुराने जो सर्टिफिकेट थे कईयों का रजिस्ट्रेशन मतलब ऑनलाइन नहीं दिखाता था, तो ऐसे में आप पुराने वाले की प्रति को उसे अपलोड कर सकते हैं और जिससे कि रेफरेंस के लिए हो जाए और आपका जल्दी बन जाए, ठीक है दोस्तों। और यहाँ से मैं बैक चलता हूँ, एक मिनट, हाँ यहाँ पर आते हैं। इसके अलावा दोस्तों सेवा शुल्क भुगतान, यहाँ पर आपका जो भी एप्लीकेशन नंबर मिलेगा तो वहाँ से जो है आप इसे यहाँ पर डालकर और सबमिट कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पर इंटरनेट बैंकिंग के लिए आपका पाँच रुपये कटेगा और डेबिट कार्ड पे अट्ठारह रुपये, ये जो है बैंक के सर्विस चार्ज हैं और उसका एक्नॉलेजमेंट जो है आपको प्राप्त हो जाएगा। और देखें दोस्तों, आवेदन की सूची हो गई, रसीद रसीद की प्रतिलिपि आपको यहाँ से मिल जाएगी। मान लीजिए बहुत समय हो जाता है और आपके सर्टिफिकेट का कोई निस्तारण नहीं हो पा रहा है, तो ये जो रसीद है उसकी प्रतिलिपि लेकर आप जा सकते हैं तहसील में कि भाई इस पे बताइए कि क्यों नहीं बन पाया, क्या कारण है, वो सारी चीज़ें आपको जानकारी मिल जाएंगी, ठीक है। तो मुझे लगा आप लोगों को इस समय पर ये बताना बहुत ज़रूरी है। लॉकडाउन की भी स्थिति है, क्योंकि इस समय सर्टिफिकेट जो है बनवाने के लिए आप तहसील जा नहीं सकते, और चाहे लॉकडाउन हो या ना हो, ये सुविधा तो चल ही रही है, कई सालों से चल रही है दोस्तों। तो जो काम घर बैठे हो सकता है उसके लिए तहसील क्यों जाना, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कि जाति प्रमाण पत्र, मृत्यु प्रमाण पत्र, जन्म प्रमाण पत्र, इस तरीके के सारे प्रमाण पत्र आपको घर बैठे, और इन पे जो सिग्नेचर होता है दोस्तों वो ई सिग्नेचर होते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक वाले सिग्नेचर होते हैं। और यही है, और इसका मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, यहाँ से आप देख सकते हैं। अब दोस्तों एक जानकारी और, जो भी लोग सरकारी नौकरियों के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो दोस्तों हमने मॉक टेस्ट की सीरीज़ चलाई है सब्जेक्ट वाइज। तो उस सीरीज़ को हम कराते हैं डेली रात को ग्यारह बजे। सामान्य ज्ञान की सीरीज़ है, मॉक टेस्ट होता है, तो यदि आप चाहें तो उसका हिस्सा बन सकते हैं और अपने ज्ञान का परीक्षण कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।